आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो अभी मैं आपको Bihar B.Ed जो कि दो वर्ष से चार वर्ष कर दिया गया उनके बारे में डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखना, यह बेहद ही महत्वपूर्ण वीडियो है जो भी स्टूडेंट्स बीएड करना चाहते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे देख सकते हैं यह ऑफिशियली नोटिस है जो कि कल ही आया हुआ था और इसमें जो बोला गया है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत जो है एनसीपी नया जो पॉलिसी है उनमें जो है दो वर्ष से बीएड को कर दिया गया है, अब चार साल कर दिया गया है, जो कि एकेडमिक कैलेंडर जो सेशन यहाँ पे दिया गया तेईस से चौबीस है। तो इसको मैं थोड़ा सा हिंदी में ट्रांसलेट करके भी आपको समझा देता हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यह उसी को ट्रांसलेट मैंने किया है और इसमें जो बोला गया है कि शिक्षकों की उन्नति के लिए जो है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीईटी के तहत जो अभी मैंने बताया था कि नई शिक्षा पॉलिसी के तहत जो है 2020 के तहत यह कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है, जो कि बिहार में अब जो बीएड आप लोग कीजिएगा, जो कि यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं दो वर्षों से बढ़ाकर चार वर्ष कर दिया गया है। और दो वर्ष की जो बीएड जितने भी स्टूडेंट्स दो वर्ष के बीएड कर चुके हैं यहाँ पे दिया गया स्वीकृत करना बंद कर दिया गया। मतलब अब जो आप लोग बीएड कीजिएगा वह दो वर्ष का नहीं होके अब चार वर्ष आप लोगों को करना होगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं शैक्षणिक सत्र जो है तेईस चौबीस से कार्यक्रम के अनुसार यहाँ पे दिया गया है। और इसमें बोला गया है कि यह काउंसलिंग जो है दो वर्ष को बीएड कोर्स चलाने वालों के लिए अब मंजूरी नहीं देगी, इनका फैसला अब किया जाएगा, इसमें दिया गया है। और यह निर्णय जो है नई शिक्षा नीति के तहत जो है तर्ज पे नया कार्य प्रशिक्षण कार्यक्रम विकसित करने के लिए यह ऐसा किया गया है। और जितने भी कॉलेज हैं, संस्थान हैं जो चलाते हैं, अब उनको चार वर्ष की अवधि पर विशेष शिक्षा नीति के तहत जो है अब चार वर्ष का आप लोगों को करना होगा। तो यही अपडेट था। एक और मैं नोटिस आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो यह पेपर का कटिंग है, इसमें भी थोड़ा सा जानकारी आप लोगों को दे देता हूँ। यहाँ पे दिया गया है कि नया शिक्षा नीति जो भी मैंने बताया था दो वर्ष जो पहले था अब चार वर्ष का होगा, यहाँ पे भी देख सकते हैं आप लोग, क्योंकि यह निर्णय जो है नया शिक्षा नीति के तहत जो है किया गया है, जो जो कि यहाँ पे देख सकते हैं तेईस चौबीस से लागू होगा। तो यहाँ पे सत्र भी देख सकते हैं, यहाँ से लागू किया जाएगा, जो कि अभी मैंने आप लोगों को बताया है, इनकी शुरुआत हो चुकी है। और इसमें एक चीज़ और देख सकते हैं यहाँ पे, यह फैसला जो लिया गया है दो वर्षों के बीएड का कोर्स का तेईस चौबीस सेशन से मान्यता नहीं दी जाएगी, मतलब कि तेईस चौबीस पच्चीस से मान्यता नहीं दी जाएगी। बट अब जो बीएड आप लोग कीजिएगा वह सेशन जो आप लोगों का होगा वह चार वर्ष का होगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करें। धन्यवाद।